हाई फ्रेंड जेशी कृष्णा केसे हैं सब लोग आसा करता हूँ कि सब बढ़िया होंगे सब को दसेरे के हरदिक सुबकामना आईए अब हम आपको ले चलते हैं हमारी एक नई वीडियो के साथ में जिसका नाम है घर पर पानी गरम करने का गिजर बनाना तो आप हमारी वीडियो पे एंड तक बने रड़ी वीडियो को पूरी देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक याँ शेर कीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया हो तो हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दिजिएगा तो ये देखिए, आप लोग जानते हैं, लेटरिंग बाथरूम में हमारे जो गीजर लगे हुए होते हैं, आठ से दस अजार का गीजर आता है, पानी गरम करने का, वो ही गीजर हम आपको मात्र 500 से 600 रुपे के खर्चे में बनाना सिखाते हैं, जो आप घर पे बना सकते हो, और ये जो अपानी बाल्टी लगती है, ये अगर आपके अपास हो, तो आप और कम में भी बना सकते हैं, तो ये देखिए, ये हमारा पानी गरम करने वाला पंजा है, इस में से हम जो है ये रिंग निकालेंगे, इस रिंग को यहां पे लगाएंगे, रिंग को लगाने के बाद में हमारा जो मारकर आता है, मारकर से ऐसे अपन निशान मार देंगे, और ऐसे निशान मारकर से लगा देंगे, मारकर से निशान लगाने के बाद में अपने को चाकू लेना है, और चाकू को जो है हमारा गेस पे अच्छा गरम करना है, और अच्छा गरम करने के कर लगे हुह निपिसान कि अंदर आंदर करा करके ईसे इस परकार से इसको छेत को कर लेना है वह तो कर लेने के बाद मैं अन्धर पलगा लिए कि की इसको अपने को इश सीधा रखaky यह आंटे वाली राड को ओ पला रर ज़ीर यह उसके लिए आपन जो है इसको इसके अंदर इसे लगा लेंगे यह बिल्कुल फिक्स और टाइट आना चीए ताकि हमारा पानी लिकेज ना हो यह हमारा वाइसर रह गया था बाहर यह वाइसर लगा के जो है हम इसको पंजो को इसमें से डालेंगे उसके बाद में यह जो हमारी कटोरी है इसको अच्छा टाइट कसना है अपने को इसको अच्छा फूल टाइट कस देंगे फूल टाइट कसने के बाद में यह जो हमारा वायर है कार्ड हमने तयार करके रखा है पेले से यह हमारी कार्ड को इसमें डखकन में डालेंगे डखकन में डालने के बाद में इसमें यह जो हमारे इस्पूरू लगे हुए हैं तो कर दो अब इसमें जो है अपने को धकन को उस हिसाब से लगाना है कि यह अपना जो डखकन का छेदे यह इसमें नीशे रहना किये ताकि उपर से अगर अपन बाल्टी में पानी डालते हैं अगर ज्यादा पानी हो जाए तो वो इसमें नीशे ना जा सके यह इसमें इस प्रकार से लगेगा और अब यह इसमें हमारा पंजा जो है लग चुका है अब हम इसमें जो है पानी डालेंगे यह देखिए हमने जो है इसमें पानी डाल दिया है और अब हम यह जो बाल्टी है इसको यह देखिए इसमें अब हम इसमें करेंट में लगाएंगे अपने कार्ड करेंट में लगा दिया है इसमें अपना कार्ड अब इसमें पानी में देखिए आप इसमें आप अपना पानी में हाथ भी डाल दो इसमें भी हाथ लगा लो उंगली लगा लो किदर भी टेस्ट कर लो यह अपन current लगने का खतरा नहीं रेता है इसमें हाट डालने पर और अपना पानी भी परियाक्त दो से तीन मिनट के अंदर मतलब पानी परियाक्त गरम कर देता है जो गीजर से भी फास्ट गरम करता है और इसमें voltage भी बहुत कम लेता है बिजली का बिल भी बहुत कम आता है तो ये देखिए हमारा पानी गरम होने लगया है इसमें बुलबुल आने चालू हो गए है तो ये अभी हमारा दो मिनट के अंदर बिल्कुल फास्ट पानी गरम कर देगा और ये इसका ढखकन है ढखकन ढखके ऐसे रख सकते हैं ये आप खुला भी रख सकते हैं आपकी बालती का पानी गरम हो जाया ताप इसको आराम से उठा के दूसरे बरतन में डाल के इसमें वापिस ठंडा पानी डाल सकते हैं और दस मिनट के अंदर मतलब 10-4-5 जने आराम से ना सकते हैं उत्ता पानी परियाप्त गरम कर सकता है और ये जो पंजा अगर आप डुपलिकेट लाना चाहे तो 1.500 से 200 रुपे में भी आता है लेकिन ये जो है मेंगा वाला है और 2 साल की वारंटी में है डो साल तक अगर कुछ भी हो जाएता इसको फेक के वापिस नया दिया जाता है और ये वाल्टी हम तयार करके भी रखते हैं ये हमारा गीजर तयार करके भी रखते हैं दोस्तों तो ये आपका गीजर आपको मात्र 600 रुपे में पड़ेगा तो यह आपका 600 रूपे का गिजर जो 2 साल की गारंटी से है और कम से कम 10 साल तक आपको इसमें देखने की जरूत नहीं है 10 साल तक आपको कोई टेंशन और फरेशानी नहीं है और वल्टेज भी कम लेता है अगर आपको यह चाहिए और अगर आपको आडर अगर देना हो और लेना हो तो आप कमेंट में अपना मोबाइल नमबर लिग दीजिएगा तो उस पे हम वाटसाप से आपसे बात कर लेंगे और अगर डारेट आप हमसे वाटसाप पे बात करना अगर चाहते हैं तो आप हमारा WhatsApp नमबर नोट कीजिएगा जो हम आपको description box में डाल देंगे नमबर हमारा उस नमबर पे आप हमको WhatsApp करके और अपना देशी गीजर भूग भी करवा सकते हैं ये देखिए इसमें अंदर पानी में हरकत देखिए अब ही करीब एक मिनेट भी नहीं हुआ है पूरा इसमें ये हमारा पानी जू है गरम हो चुका है और ये देखिए अंदर से बुलबुल आने चालू हो गए है और पानी जो है हमारा विल्कुल फास्ट गरम हो गया है तो आपको केसी लगी हमारी वीडियो हमारी वीडियो को like जरूर कीजिएगा और अगर यदि आप ने अभी तक हमारे चेनल को subscribe नहीं किया तो हमारे चेनल को subscribe जरूर कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा जिससे हम जैसे ही नई वीडियो लेके आए तो वो डारेक्ट पहले आपके पास आ सके इसलिए आप बेल आइकन जरूर दबाई दीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक और से जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो ये देखिए हमारा पाने बिलकुल फास्ट गरम हो चुका है ये इसमें बूल-Pूले आने चालू हो गए है और अच्छी तरह से गरम हो चुका है आप हाट डालके भी देख सकते हो ये बहुत ज्यादा गरम हो गया है बहूत फास्ट गरम हो गया है पानी बहुत फास्ट गरम करता है तो दोस्तो आज की वीडियो हम आपके लिए घीज तो आज यहीं पे हम हमारी वीडियो को समाप्त करके विराम देते हैं अगली वीडियो में फिर हम आपसे मिलते हैं तब तक के लिए जेशी कृष्णा जेश्री राम